हे गाइस, नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है एक बहुत ही हेल्पफुल वीडियो में। अगर आपकी डिलीवरी का टाइम बहुत ही नज़दीक है, आपकी डिलीवरी में बस कुछ दिन बचे हैं या फिर आपकी डिलीवरी में एक दो महीने बचे हैं, तो आपको ये वीडियो पूरा ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि हर एक गर्भवती महिला चाहती है कि उनकी जो डिलीवरी है वो आसानी से, कम दर्द में और नॉर्मल तरीके से हो जाए। देखिए, नॉर्मल तरीके से बेबी जब होता है तो आप बहुत जल्दी ठीक हो जाओगे, रिकवर यानी कि आप बहुत जल्दी हो जाओगे। वहीं जब सिजेरियन डिलीवरी होती है तो भाई टाइम तो बहुत लगता है रिकवर होने में, ठीक है। तो अगर आप चाहती हैं कि हमारी नॉर्मल डिलीवरी हो जाए तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है और कुछ टिप्स फॉलो करने हैं nauven mahine Mein, जिससे आपकी नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस काफ़ी बढ़ जाएंगे। और जब चांसेस बढ़ेंगे तो जाहिर सी बात है कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी। तो क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या क्या खाना है, इस बारे में बहुत ही विस्तार से आप लोगों को समझाया जाएगा। तो आपको क्या करना है, वीडियो को एंड तक वॉच करना है, अच्छे से समझना है, ठीक है। तो उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बिल्कुल फ्री है। और पास में जो आपको बेल आइकन दिखती है उसे दबा के ऑल बटन पर प्रेस करना है, ताकि आपको इसी तरह की हेल्पफुल वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम से मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप कुछ बातों का ध्यान रखिए, ठीक है, ताकि आपकी नॉर्मल डिलीवरी में आसानी हो। सबसे पहली बात, आपको तनाव नहीं लेना है, टेंशन तो लेनी नहीं है, चाहे आपकी डिलीवरी में कुछ दिन बचे हों या फिर कुछ महीने बचे हों, आपको तनाव से दूर रहना होगा। तभी कहते हैं कि प्रेगनेंसी में एकदम आपको हैप्पी रहना चाहिए, खुश रहना चाहिए, तनाव से दूर रहना चाहिए, क्योंकि तनाव आप ज़्यादा लेंगी तो इससे भाई कुछ हल तो निकलेगा नहीं, साथ ही आपके बच्चे को प्रॉब्लम हो सकती है, बुरा प्रभाव पड़ता है बच्चे पर। तो आपको क्या करना है, तनाव से दूर रहना है। डिलीवरी आपकी नज़दीक आ रही है तो भी आपको तनाव नहीं लेना है, आपको ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना है कि पता नहीं नॉर्मल डिलीवरी हो पाएगी या फिर नहीं हो पाएगी, इस बारे में आपको बिल्कुल नहीं सोचना है, सिर्फ आपको पॉजिटिव सोचना है, ठीक है। साथ ही आपको क्या करना है, जब भी आप खाना खाएं तो आपको हल्का खाना खाना है, खास करके nauven mahine Mein ये चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखनी होगी। आपको इकट्ठा पेट भर के नहीं खाना है, क्योंकि पेट भर के खा लेंगी तो बच्चा हलचल कम करेगा, बच्चे को वही परेशानी होगी। जब नौवां महीना लग जाता है तो वैसे भी बच्चे, बच्चे के लिए स्पेस थोड़ा कम ही पड़ जाता है, पेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, पूरा मतलब विकास हो जाता है बच्चे का nauven mahine Mein, तो बच्चे के लिए वैसे भी कम जगह पड़ जाती है, ऊपर से आप पेट भर के इकट्ठा खाएंगी तो दोस्तों इससे क्या होता है, एक तो बच्चा मूव नहीं कर पाता है, मूवमेंट नहीं कर पाता है, बच्चे को परेशानी होती है और आपकी नॉर्मल डिलीवरी में भी परेशानी आ सकती है। तो आपको क्या करना है भाई, हल्का हल्का खाना है, इकट्ठा नहीं खाना है। और जब भी आप खाना खाएं तो आपको कम से कम पैदल जरूर चलना चाहिए। आप 25 से 30 मिनट तक पैदल जरूर जरूर चलें, हो सके तो पूरी प्रेगनेंसी में ये टिप्स फॉलो करना है और nauven mahine Mein इस चीज़ को आप थोड़ा और बढ़ा दीजिए, ठीक है। तो 30 से 35 मिनट तक आप वॉक ज़रूर करें nauven mahine Mein। तो इससे क्या होता है, पेल्विक एरिया मजबूत होता है और बच्चे को आसानी मिलती है नीचे पोजीशन बनाने में, ताकि बच्चेदानी का जो मुंह है वो टाइम से खुल जाए, ठीक है। इतना आपको करना है।
अब दोस्तों नींद बहुत ज़रूरी होती है। ऐसा नहीं है कि आप स्ट्रेस ले रही हैं, सो भी नहीं पा रही हैं। भाई सात से आठ घंटे की नींद आपको लेनी ही लेनी है। आप दिन में दो घंटे निकालिए, आराम कीजिए। अगर सो नहीं पा रही हैं तो आराम तो आपको करना ही है, ठीक है, इतना आपको करना ही है। और हाँ, एक बात हमेशा ध्यान रखें, देखिए पानी की कमी अगर आपकी बॉडी में हो गई तो आपकी नॉर्मल डिलीवरी में परेशानी आ सकती है। अगर आपकी बॉडी में खून की कमी हो गई तो भी परेशानी हो सकती है नॉर्मल डिलीवरी में। तो आपको क्या करना है, लिक्विड वगैरह लेते रहना है, जूस वगैरह पीते रहना है और आपको नारियल पानी पीते रहना है, ठीक है। हो सके तो आप आरओ का पानी पीजिए। कम से कम दोस्तों आपको आठ से दस गिलास रोजाना पानी पीना ही पीना है, ठीक है। एक बात का ध्यान रखें, आपको इकट्ठा पानी नहीं पीना है। जैसे खाना खाया आपने तो तुरंत पानी नहीं पीना है। खाना खाने के कम से कम तीस मिनट बाद ही आपको पानी पीना चाहिए। और जब भी आप पानी पिए तो आपको घूट घूट करके पानी पीना है, इकट्ठा पानी आपको एकदम नहीं पीना है, एकदम से पानी नहीं पीना है, घूट घूट करके पानी पीना है, ठीक है। पानी की कमी, खून की कमी बिल्कुल भी मत होने देना है अपनी बॉडी के अंदर, ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको nauven mahine Mein करना क्या है। तो गाइस जब आपका नौवां महीना स्टार्ट हो जाए और आपको लग रहा है कि आपकी प्रेगनेंसी में कोई परेशानी नहीं है, डॉक्टर ने भी सब कुछ नॉर्मल बोला है, तो दोस्तों आपको एक्सरसाइज ज़रूर करनी चाहिए। आप बटरफ्लाई एक्सरसाइज कर सकती हैं, इससे भी काफ़ी मदद होती है नॉर्मल डिलीवरी के लिए। साथ ही आप गुनगुना पानी ज़रूर पिए nauven mahine Mein, इससे लचीलापन आता है मांसपेशियों में और बच्चेदानी का मुंह टाइम से खुलने में भी काफ़ी मदद होती है। तो ये चीज़ें आपको nauven mahine Mein अवश्य ही करनी चाहिए, ठीक है। साथ ही आप अजवाइन का जो लड्डू होते हैं अजवाइन के, वो बना के खा सकती हैं गुनगुने दूध के साथ। ये भी काम आपको गाइस nauven mahine Mein करना है, इससे भी आपकी मदद होगी। हो सके तो जब आपका नौवां महीना स्टार्ट हो जाए तो आपको क्या करना है, ड्राई फ्रूट का सेवन ज़्यादा करना है। ड्राई फ्रूट बहुत सारे फायदे होते हैं ड्राई फ्रूट खाने के, इससे बच्चे का जो दिमागी विकास होता है वो बहुत ही अच्छे से होता है, तो आपकी हेल्थ के लिए भी अच्छे होते हैं। तो ड्राई फ्रूट आपको सूखे भी खा सकती हैं nauven mahine Mein। अगर आपको ड्राई फ्रूट खाने से कोई परेशानी नहीं होती है तो आप ड्राई फ्रूट सूखे खा सकती हैं, ठीक है। तो ये काम आपको करना है। जब आपका नौवां महीना स्टार्ट हो जाए तो आपको हल्दी वाला दूध ज़रूर पीना चाहिए। हल्दी में दर्द निवारक गुण होते हैं जो दर्द को कम करने का काम करती है, तो ये काम भी आपको nauven mahine से करना चाहिए, ठीक है। साथ ही आप ड्राई फ्रूट के ग-, लड्डू भी बना के घर में खा सकती हैं, देसी घी डाल के बना के खा सकती हैं। तो इन चीज़ों से काफ़ी मदद होती है नॉर्मल डिलीवरी के लिए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा और आप कौन-कौन से टिप्स फॉलो करना चाहती हैं, कौन से टिप्स आपको अच्छे लगे, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर दबा लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय, जय हिंद।